वर्तमान में देश स्वास्थे अर्थ व्यवस्था और रोजगार के मामले में बुरे दौर से गुजर रहा है तीन दशकों के लंबे इंतिजार के बाद भारत में राश्ट्रिय शैक्षिक नीती 29 जुलाई 2020 को लागू हुई जबकि नई नीती के पहले मसादे को लागू हुए 15 महीने से अधिक का समय बीथ चुका है जिसने इस्कूल की मजुदा पद्धती को काफी हद तक बदल दिया है नई शिक्षा नीती का लक्षे एक ऐसी शिक्षा प्रणाली बनाना है जो भारत को वैश्विक ज्यानकेंद्र और अधियन के लिए पसंदिदा डेस्टिनेशन बनाने में सिधा योगदान दे पाए लंबे समय के लिए इस नीती को भारत के प्रात्मिक और उच्च शिक्षा प्रणाली में कई मौलिक और व्यवहारिक परिवर्तन लाने की कल्पना की गई थी प्रथम और JPL इंडिया ने अपने इंडिया रीट कैम्पिन के माध्यम से प्रात्मिक छात्रों के सीखने के परिणामों पर विभिन अध्यन किये हैं इसी तरह की तरज पर NEP ने भी प्रस्ताव दिया है कि बोर्ड परिक्षा में वस्तोनिष्ट और विश्यपरक परश्णिपत्र होंगे यह चात्रों को उनकी सीखने की शमताओं के आधार पर आखेगा वर्तमान में चात्रों पर अपनी व्यक्तिगत शमता का आकलन किये बिना दस्वी कक्षा के बाद विज्ञान, वानिज्य और कलावर्ग के बीच चैन करने की बाद धेता है नई नीती ने पाठ्षेक्रम के शैक्ष्रिक धाचे में बड़े बदलावों का सुझाव दिया है जिससे चात्रों को उनकी रुची का पालन करने और तदा अनुसार करियर चुनने में मदद मिल पाएगी पारंपरिक शिक्षा के अलावा व्यावसाई प्रशिक्षन पाठ्षेक्रम जैसे की कारपेंटरी, इलेक्टरिक वर्क, मेटल वर्क, बागवानी, मिट्टी के बरतन बनाना आदी पर ध्यान केंदरित किया जाएगा यह प्रशिक्षन कक्षा 6 के बाद शुरू होगा, जिसके तहत चात्रों को विशेश प्रशिक्षन दिया जाएगा यह कुछ ऐसे फैसले हैं जो चात्रों को वास्त्विक दुनिया की जलक देने के लिए अपनाए गए हैं, जिनका अंततह उन्हें अपने जीवनकाल में सामना करना ही है नई शिक्षानिती का लक्षे उच्च शिक्षा में 2035 तक 50 प्रतीशत सकल नमांकन अनुपातों के लक्षियों को प्राप्त करना है इसका मतलब 18-23 आयूवर्ग के आधे चात्रों को उच्च शिक्षा में दाखिला लेना चाहिए 2018-19 में सकल नमांकन अनुपात 26.3 फीजदी था इससे पहले 2019 में UGC ने उच्च शिक्षा में इससे 30 फीजदी तक बढ़ाने का लक्षे रखा था इसका अर्थ है कि 2020 के लक्षे को प्राप्त करने के लिए अनुपात में 3.6 प्रतिशत की व्रद्धी होनी चाहिए यह आकड़ा तब तक हासिल करना मुश्किल होगा जब तक की माध्यमिक और प्रात्मिक इस्तर पर जेंडर गैप कम नहीं हो जाता चात्र अब मजूद विश्य सयोजनों की परवा किये विना प्रमुख और मामुली विश्यों का चैन करने में सक्षम होंगे इससे उन चात्रों को लाब होगा जो एक से अधिक विश्यों में रुची रखते हैं यह परिवर्तन अमेरिकी शिक्षा प्रणाली के अनुरूप है जो की भारतिय चात्रों की नजर में एक स्वागत योग्य कदम है नई निती ने शिक्षा के डिजिटल और तक्नीकी पहलूओं को मजबूत करने पर ध्यान केंद्रित किया है इसकूल और उच्च शिक्षा दोनों में ही ऑनलाइन एजुकेशन की ज़रूरतों को देखते हुए मानव संसादन विकास मंत्रा लेद्वारा, बिजिटल सामगरी और क्षमता निर्मान के लिए एक समर्पित इकाई बनाई जाएगी ऑनलाइन शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए सिफारिशों का एक व्यापक सैट तयार किया गया है ताकि वर्त्मान परिद्रिष्यों में महामारी के दोरान शिक्षा को जारी रखा जा सके शिक्षा पर खर्च किये जाने वाले जीडीपी रेशों पर बहुत लंबे वक्ट से वाद विवाद होता रहा है वर्तमान में यह GDP का सिर्फ 1.7 प्रतिशत है जो कि UK, US और New Zealand जैसे देशों की तुलना में बहुत कम है ऐसी सभी तुलनाओं को समाप्त करने के लिए नई शिक्षा निती पर GDP का 6 प्रतिशत व्या करने की भी घुशना की गई है नई निती के तहत कॉलेजिज और विश्वविध्यालों को पूर्ण अधिकार दिये जाएंगे साथी इसमें स्वास्थे, भाषा और अत्रिक्त सह पाठ्षेक्रम गतीविधियों के संधर्प में बच्चे के समगर विकास पर भी ध्यान केंद्रित रहेगा रिपोर्ट कार्ड में छात्रों को ग्रेड करते वक्त कौशल और अन्य पेरामेटर्स शामिल होंगे यह नाकेवल बुन्यादी धांचे के निर्मान पर ध्यान केंद्रित करेगा बलकि शिक्षक, छात्र और हित धारकों की शमता को भी विक्सित करने पर जोड़ देगा पहली नजर में देखने पर नई शिक्षा निती की बातें एक सुनहरे सपने की तरह लगती है शैक्षिक निती को सुधारने में पहले ही 34 वर्ष का समय बीथ चुका है जबकि इस दोरान सभी महत्वपूर्ण बिंदूं को समय समय पर अपनाया जाता रहा है हमारी वर्तमान शैक्षिक प्रणाली में संशोधन करने के विचार काफी रोमान चक है आईए हमारे देश की शिक्षा विवस्था में आने वाले सकारातमक परिवर्तनों को देखने के लिए प्रतीक्षा करें